तो दोस्तों Xiaomi का और एक नया दमदार स्मार्टफोन लॉन्च हो रहा है Redmi Note thirteen R Pro नाम पे, और इस बार इसमें बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिख जाएगा। फ़ोन का डिजाइन आप जैसे कि देख रहे हैं पीछे से बिल्कुल वीवो का वाई हंड्रेड की तरह लग रहा है और इसमें डुअल रियर कैमरा भी दिया गया है। बट इसमें आपको एक सौ आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस मिलेगा और दो मेगापिक्सल का एक माइक्रो लेंस दिया गया है। I hope कि इस फोन का कैमरा काफ़ी अच्छा होगा, बट फिलहाल इस फोन का डिजाइन काफ़ी अच्छा लग रहा है। बैक साइड में ग्लास ग्लॉसी बैक दिया गया है जो कि थोड़ा बहुत चमकता भी है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर तो नहीं, बट इस फोन में आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर दिख जाएगा पावर बटन के ऊपर ही, और उसी के साथ फोन की ऊपर की तरफ I R blaster three point five का ऑडियो जैक दिख जाएगा। डिस्प्ले के बारे में अगर बात करें तो इसमें six point six seven inch का full H D plus one twenty refresh rate का ओलेड डिस्प्ले दिया गया है और उसी के साथ सेल्फी के लिए एक सिक्सटीन मेगापिक्सल का पाँच सौ में फ्रंट सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। और अगर प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसमें मीडियाटेक का Dimensity six zero eight zero का चिपसेट दिया गया है और उसी के साथ मैं आपको रैम और स्टोरेज के बारे में तो बता ही दिया था। बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिख जाएगा। इसमें पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता है। जी हाँ, इसमें सिर्फ थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग दिया गया है। Xiaomi का ये जो फ़ोन है ये सबसे पहले चाइना में लॉन्च हो रहा है। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बीस नवंबर को लॉन्च हो जाएगा चाइना में, और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस फोन का प्राइस लगभग इक्कीस बीस हज़ार के अंदर, हाँ इक्कीस बाईस हज़ार रेंज के अंदर लॉन्च होगा। अब देखना है कि इंडिया में कब आएगा, कितना प्राइस में आएगा, या फिर रीब्रांड होकर पोको में आ जाएगा, पता नहीं, देखते हैं। अब इसके बारे में अगर कुछ न्यूज़ मिला तो मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। सो अपडेट रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और वीडियो आप लोगों को अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।